सरकार ने इंदरा आवास योजना बनाई है ताकि गरीब परिवारों का पक्का मकान बन सकी परंत बहुत अफसोस की बात है कि सिधार नगरजनपत के डुमरिया गंजबलाक के हिसामुद्धीन पूर गाव निवासी मंसा राम सहीर दस लोगों को आवास ना बनने से काफी कठनायों का सामना करना पड़ रहा है मैं ब्रम्हजीत यह मेरा समधा है क्या आपका बीपेल सुची दोहजार दोमे नाम है क्या आपका इंदरा आवास बना है नहीं यह सामने देखो घर कुरिया यह परा है सामने ब्रम्हा इनका इंदरा आवास बन जाए तो अससे क्या फाइदा हुआ हो था आपके गाओं के कितने लोग हैं जिनका आवास नहीं बना है हम रे गाओं में इतने लोग हैं कि दस लोग पड़ा हैं कि इसे बे घर का आपका इंद्रावास बना है नहीं है तो इंद्रावास ना बनने से क्या समस्य हो रहे हैं आप दूसरे गर में रहा जाते हैं आपने क्या परियास किया अधर सबसे कहन तो कौन ना इसुनु आई किन परदान और दान को समय से बहुत है तो कि हमारा चपर का मकान है कच्छी मट्य की दिवाल है आनी तूफान आता है इसमें परिसाने होता है हमने तो परजाज बहुत विया परदान के पास गया दो दो परदान गुजर गये लेकिन हमारा ये मकान नहीं बन पाया मैं और मेरा समधाय चाहता है कि गरीब परिवारों का इंदरावास बने जिससे इनकी समस्या दूर हो सके आप सभी वीडियो देखने वाले दर्सकों से हमारा अपील है कि आप लोग सिद्धाद नगर जनपत के डुमरिया गंज बलाक के वीडियो का मबाइल नंबर है जिससे इनका इंदरावास बन सके मैं परहमजी सिद्धाद नगर उत्तर परतेश से इंडिया नहर्ड के लिए